हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। क्या आप Dream11 में दो करोड़ रुपए जीतना चाहते हो? क्या आप Dream11 खेलकर करोड़पति बनना चाहते हो? क्या आपको रैंक वन लानी है? क्या आप Dream11 में grand league विन करना चाहते हो? तो दोस्तों आप बिल्कुल सही video पर आए हो और इस video में मैं आपको एक एक पॉइंट के बारे में समझाऊंगा। अगर आपने एक एक पॉइंट को ध्यान से समझ गए तो यहाँ पर आपको grand league विन करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। तो ये कौन-कौन से पॉइंट है, तो सबसे पहले तो ये पॉइंट है और दोस्तों उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। और दोस्तों ये जो मैं आपको तीन पॉइंट बताऊंगा, ये तीन पॉइंट Dream11 जीतने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पर ही Dream11 में ज़्यादातर लोग गलतियां करते हैं, क्योंकि इन तीन पॉइंट की वजह से लोग grand league मिस करते हैं। और Dream11 में तेरह करोड़ से ज़्यादा यूजर्स हैं, या फिर यूँ कहिए कि Dream11 में जीरो पॉइंट एक परसेंट लोग ही सफल होते हैं और बाकी लोग सिर्फ इसी वजह से grand league विन नहीं कर पाते, क्योंकि ये इन चीज़ों को समझ नहीं पाते और सबसे बड़ी गलती लोग यहीं पर ही करते हैं। तो इस video को कंप्लीट पूरा ज़रूर देख लेना। तो दोस्तों आपको इस video का एक पार्ट भी मिस नहीं करना है और दस पंद्रह मिनट का ये video हो सकता है। अगर आप अपनी लाइफ से दस पंद्रह मिनट निकाल देते हो तो यहाँ पर आप बहुत कुछ हासिल कर जाओगे। और दोस्तों हम इतने बड़े बिजनेसमैन भी नहीं है कि हम दस पंद्रह मिनट निकाल कर हमारा लाखों करोड़ों का नुकसान भी हो जाएगा, इसलिए इस video को कंप्लीट पूरा ज़रूर देखना और ये क्या चीज़ है वो भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। और दोस्तों ये जो मेन पॉइंट है ये मैं आपके लिए सात पॉइंट लेकर आया हूँ और इन पॉइंट को ज़्यादातर लोग समझते भी हैं, जैसे कि पिच रिपोर्ट और प्लेयर बैटल, ये सब आपको पता है और इनके जो स्टेट होते हैं वो आप कहीं से भी निकाल सकते हो, वेबसाइट से भी निकाल सकते हो या फिर किसी का video भी देख सकते हो। फॉर एग्जांपल क्रिक इन्फॉर्मर वाले भाई साहब हैं, उनके video भी आप देख सकते हो, वहाँ पर हर प्लेयर का स्टेट मिलेगा। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, grand league जीतने के लिए आपको इन पॉइंट को समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये पॉइंट में मैं आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैं पॉइंट वाइज आपको बताता हूं कि आपको Dream11 के 20 team कैसे बनानी है और किस तरह से आपको प्लेयर सेलेक्ट करना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे सेलेक्ट करना है। तो हम सबसे पहले तो पहले पॉइंट पर आते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है हमारा पिच रिपोर्ट। जब भी आप Dream11 की team बनाते हो तो उसमें सबसे बड़ा रोल प्ले करती है पिच रिपोर्ट। आपको ये देखना कि पिच कैसी है, पिच की कंडीशन कैसी है, वहाँ पर बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट करती है या फिर बैट्समैन को ज़्यादा सपोर्ट करती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर पिच बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, यहाँ पर बॉलर विकेट निकालेंगे, स्पिन को ज़्यादा मदद मिलती है और ग्राउंड का साइज छोटा है। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी team में बॉलर को सिलेक्ट करना, ऑलराउंडर को सिलेक्ट करना है और फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपको बॉलर में से ही सिलेक्ट करना है। तो ये सबसे मेन पॉइंट है।
वहीं अगर पिच बैटिंग फ्रेंडली पिच है तो ऐसी कंडीशन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन को सिलेक्ट करना है और ग्राउंड का साइज भी देखना है। अगर ग्राउंड का साइज छोटा है तो उस कंडीशन में आपको बैट्समैन में से ही कैप्टन और वाइस कैप्टन को सिलेक्ट करना है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में आपको बैट्समैन ज़्यादा पॉइंट देंगे, क्योंकि बैट्समैन चौके और छक्के के भी पॉइंट मिलते हैं। तो ये चीज़ आपको नोट करनी है। अब हमारा दूसरा पॉइंट है प्लेयर बैटल। तो दोस्तों ये चीज़ भी सबसे इंपॉर्टेंट है आपको प्लेयर सिलेक्शन सेलेक्ट करने में, क्योंकि इससे आपको ये पता चलता है कि कौन से प्लेयर को हम अपनी सभी team से अवॉइड करेंगे और कौन से प्लेयर को हम अपनी सभी team में फिक्स रखेंगे। प्लेयर बैटल से आपको पता चलता है, मतलब कि कौन सा बॉलर कौन से बैट्समैन को आउट करेगा, ये चीज़ आपको देखनी है। और साथ में आपको ये भी देखना है कि उस ग्राउंड में उस प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है। तो ये हमारा दूसरा पॉइंट है। अब हम अपने तीसरे पॉइंट पर चलते हैं। तो हमारा तीसरा पॉइंट है विनिंग चांस। तो दोस्तों विनिंग चांस में आपको ये देखना है कि कौन सी team के जीतने के ज़्यादा चांस है, क्योंकि ऐसे ऐसे मैच होते हैं जैसे कि दो स्ट्रॉन्ग team के बीच में मैच होता है तो उसमें आपको कोई भी team जीत सकती है। वहीं अगर एक वीक team है और एक स्ट्रॉन्ग team है, फॉर एग्जांपल मानकर चलिए कि India का और जिम्बाब्वे का मैच है, तो ऐसी कंडीशन में आपको किस तरह से प्लेयर को सिलेक्ट करना है, ये आपको रेशियो में प्लेयर सिलेक्ट करना है। सात प्लेयर आपको India के सिलेक्ट करने हैं और चार प्लेयर जो वीक team होती है उसके। अब इसमें भी आपको टॉस सबसे बड़ा मैटर करता है। ऐसी कंडीशन में आपको टॉस से पता चलेगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है। अगर मान लीजिए India की बैटिंग आती है तो उस कंडीशन में आपको बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। वहीं अगर India की फील्डिंग आती है तो ऐसी कंडीशन में आपको ज़्यादा बॉलर को सिलेक्ट करना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपको बॉलर में से सिलेक्ट करना है। और अब हम अपने चौथे पॉइंट पर चलते हैं। और दोस्तों ये जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ सात सात पॉइंट, ये सारे के सारे पॉइंट इन चीज़ों से जुड़े हुए हैं, इसलिए आप सभी पॉइंट को ध्यान से समझना ताकि आपको बाद में अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो हमारा चौथा पॉइंट है करंट फॉर्म। तो आपको ये देखना कि कौन के कौन से प्लेयर की करंट फॉर्म अच्छी है। जिस प्लेयर की करंट फॉर्म अच्छी है तो उस प्लेयर को रखना है और जिस प्लेयर की करंट फॉर्म खराब है तो उस प्लेयर को आपको अपनी सभी team से अपनी सभी team से बाहर कर देना, चाहे वो प्लेयर कितना भी बड़ा प्लेयर क्यों ना हो। फॉर एग्जांपल रोहित शर्मा हुआ और इसके अलावा विराट कोहली को भी आप ले ले सकते हो। इसके अलावा जिसकी करंट फॉर्म अच्छी है, मतलब कि जो प्लेयर 10 मैच में से 7-8 मैच में चलता है उस प्लेयर को अपनी सभी team में ट्राई कीजिए, जैसे कि सूर्य कुमार यादव हो गया, इसके अलावा हार्दिक पांड्या हो गया, तो ऐसे प्लेयर को अपनी सभी team में ट्राई कीजिए। अब हमारा पांचवा पॉइंट है ग्राउंड की साइज। तो आपको ग्राउंड देखना है कि ग्राउंड कितना बड़ा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको अपने प्लेयर को सिलेक्ट करना है, क्योंकि छोटे ग्राउंड में रन ज़्यादा बनेंगे तो उसमें आपको बैट्समैन को अपनी team में सेलेक्ट करना है। वहीं आपको अब छठा पॉइंट है ग्राउंड का रिकॉर्ड। आपको उस ग्राउंड के रिकॉर्ड के बारे में देखना है कि उस ग्राउंड में किस प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है और कितना स्कोर बनता है, कितने विकेट गिरते हैं, ये सब कुछ आपको ग्राउंड का रिकॉर्ड देखना है। अब दोस्तों सातवां पॉइंट है, ये है राइट एंड लेफ्ट कॉम्बिनेशन। ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है grand league में प्लेयर सेलेक्ट करते समय। इस चीज़ को काफ़ी लोग इग्नोर भी करते हैं। तो आपको ये देखना है कि दोनों team में कितने लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, कितने राइट हैंड बैट्समैन है और वहीं कितने लेफ्ट आर्म बॉलर हैं, स्पिनर कितने हैं, ऑफ स्पिनर कितने हैं, लेग स्पिनर कितने हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको प्लेयर को सिलेक्ट करना है। और दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन होता है तो उसको लेग स्पिनर ज़्यादा आउट करता है और लेफ्ट हैंड बैट्समैन को ऑफ स्पिनर ज़्यादा आउट करता है। तो ये सारी चीज़ आपको देखनी है, आपको देखना है कि पिच किसको सपोर्ट करती है, उसी के अकॉर्डिंग आपको अपने प्लेयर को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों ये सात पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है आपको grand league की team बनाते समय। तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि स्टेट कैसे निकालते हैं और कौन-कौन से प्लेयर को हमें अपनी team में सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों अब हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आते हैं, ये पॉइंट है। अब इसको आप ध्यान से समझना है क्योंकि Dream11 में 99% लोग यही गलतियां करते हैं और इसी वजह से उनकी grand league मिस होती है। और दोस्तों Dream11 में लाखों करोड़ों टीमें बन सकती हैं, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, इसलिए आप ज़्यादा team बनाकर पैसा वेस्ट न कीजिए। सिर्फ आपको ये चीज़ समझनी है, इसीलिए मैं आपके लिए ये मेन पॉइंट लेकर आया हूँ। अब इस पॉइंट को आपको समझना है। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट है फिक्स प्लेयर। अब दोस्तों फिक्स प्लेयर कौन से होते हैं? हर team में जब मैच होता है तो दोनों मैच के मिलाकर आपको 6 से 8 ऐसे प्लेयर होते हैं जो कि Dream11 का हिस्सा होते ही होते हैं। तो आपको 20 team बनानी है तो उस 20 team में 6 से 8 प्लेयर को अपनी सभी 20 team में ट्राई करना है। फॉर एग्जाम्पल आप दोनों team के मिलाकर जैसे किसी का करंट फॉर्म अच्छा है तो उस प्लेयर को रखिए, प्लेयर बैटल देखिए कि कौन सा प्लेयर किसको आउट करता है। फॉर एग्जांपल जो बॉलर जिस बैट्समैन को आउट, आउट करता है तो उस बॉल बॉलर को आपको अपनी सभी 20 team में ट्राई करना है, तो वो आपका, आपका फिक्स प्लेयर हो गया। करंट फॉर्म जिसकी अच्छी है वो भी आपका फिक्स प्लेयर हो गया। और इसके अलावा राइट एंड लेफ्ट कॉम्बिनेशन आप देखिए, इस तरह से आपको 6 से 8 ऐसे प्लेयर मिल जाते हैं जिन जो आपको अपनी सभी team में ट्राई करना है। अब इनमें सिलेक्शन परसेंटेज किसी का 60% होता है, किसी का 70%, किसी का 90%, किसी का 40%, तो ऐसा इन प्लेयर का परसेंटेज होता है। तो ये प्लेयर आपको अपनी सभी team में ट्राई करना है। अब हमारा दूसरा पॉइंट आता है रिप्लेस प्लेयर। अब रिप्लेस प्लेयर कौन से होते हैं? तो दोस्तों रिप्लेस प्लेयर वो होते हैं जो कि जिन पर आपको डाउट होता है कि ये प्लेयर चल भी सकते हैं, नहीं भी चल सकते, तो ऐसे प्लेयर को आपको रिप्लेस करना है। जैसे कि विराट कोहली हो गया, रोहित शर्मा हो गया, तो ये डाउटफुल प्लेयर होते हैं। इसी तरह से बॉलर में भी आप ले सकते हो। तो इस तरह से 4 से 6 प्लेयर ऐसे होते हैं जिनको आपको रिप्लेस करना है। तो दोस्तों ये दोनों पॉइंट आपको समझने हैं। अब हमारा तीसरा पॉइंट होता है रिजेक्ट प्लेयर। तो दोस्तों इसको ध्यान से समझना।
रिजेक्ट प्लेयर कौन से होते हैं? पाँच से सात प्लेयर ऐसे होते हैं जिनको आप अपनी सभी team से अवॉइड करना, किसी भी team में नहीं रखना है। ऐसे प्लेयर कौन से होते हैं? जैसे कि फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसे प्लेयर होते हैं जैसे कि 10 मैच में से जो प्लेयर सात या आठ मैच में फ्लॉप जाता है, सिर्फ दो मैच में चलता है, तो ऐसे प्लेयर को आप अपनी team से आउट कर दीजिए, सभी team से अवॉइड कर दीजिए। इसके अलावा आप कुछ प्लेयर पर रिस्क भी ले सकते हो। तो कुल मिलाकर ऐसे प्लेयर को आप अपनी सभी team से ड्रॉप कर दीजिए। तो जब भी आप 20 team बनाते हो तो इन प्लेयर को तो बिल्कुल रिजेक्ट कर दीजिए, अवॉइड कर दीजिए। अब आपके पास सिर्फ ये दो ऑप्शन है। अब इनमें फिक्स प्लेयर को आप अपनी सभी 20 team में ट्राई कीजिए और बाकी जो प्लेयर होते हैं उनमें इन प्लेयर को रिप्लेस करते जाइए और जितने भी कॉम्बिनेशन बनते हैं वो सारे कॉम्बिनेशन आप बना दीजिए। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट को समझना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप अपने 22 के 22 प्लेयर को अपनी सभी team में ट्राई करोगे, मतलब कि ये 22 प्लेयर का स्क्वाड है, तो इसको छोटा करने के लिए आपको रिजेक्ट प्लेयर, ये कुछ प्लेयर को रिजेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप इनको भी मिक्स करते हो, इन प्लेयर को सभी प्लेयर को मिक्स कर देते हो, तो आपका स्क्वाड 22 प्लेयर का हो जाएगा। और 22 प्लेयर का जब आपका स्क्वाड होगा तो आप यहाँ पर अनलिमिटेड team बना सकते हो। ऐसे में आप कंफ्यूज हो जाओगे और फिर आप चाहे 20 team बनाओ, 40 team बनाओ, मल्टीपल team बनाओ, मल्टीपल अकाउंट से खेलो, आप कभी भी रैंक वन नहीं ला सकते। तो ये चीज़ आपको नोट करनी है। आपको कुछ प्लेयर को अपनी सभी team से रिजेक्ट करना है। अगर आप इन प्लेयर को भी मिक्स कर देते हो, सभी 22 के 22 प्लेयर को आपस में लड़वा देते हो, फिर आप कभी भी grand league विन नहीं कर पाओगे। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यहीं पर ही लोग सबसे बड़ी गलतियां करते हैं। अब दोस्तों आपको team कैसे बनानी है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक team है और यहाँ पर team बी है। अब आपको इनमें से फिक्स प्लेयर रखने हैं। फॉर एग्जाम्पल ये प्लेयर है, अब ये बॉलर इस बैट्समैन को आउट करता है, तो आपका इनमें एक फिक्स प्लेयर तो ये हो गया और ये आपका रिजेक्ट प्लेयर हो गया। यहाँ से इसको आप रिजेक्ट कर दीजिए इस प्लेयर को, और उसके बाद में ये आपका फिक्स प्लेयर हो गया। इसी तरह से आप यहाँ से भी कुछ प्लेयर को फिक्स रखिए और जैसे कि जो team पहले बैटिंग करती है, जैसे कि ऑलराउंडर है, छठे नंबर बी team पहले बैटिंग करती है, तो आप छठे नंबर का जो ऑलराउंडर है इसको फिक्स रखिए क्योंकि इसकी बैटिंग आने के ज़्यादा चांस है। अब दोस्तों आपको ये पॉइंट भी समझना है कि left hand right hand combination, जैसे कि यहाँ पर आपको ये देखना है कि कितने राइट हैंड बैट्समैन है, कितने लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, उसी के अकॉर्डिंग आपको इन बॉलर में से सिलेक्ट करना। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये तीसरे और चौथे नंबर का लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, तो आपको यहाँ से क्या करना है, इन बॉलर में से जो भी ऑफ स्पिनर होता है तो उस प्लेयर को आपको अपना फिक्स प्लेयर बनाना है क्योंकि वो प्लेयर इसको आउट कर सकता है। तो इस तरह से आप अपना प्लेयर सिलेक्शन कर सकते हो। आपको ये पता चलेगा कि फिक्स प्लेयर कौन से हैं, रिजेक्ट प्लेयर कौन से रखने हैं और आपको रिजेक्ट रिप्लेस कौन कौन से प्लेयर को करना है। इस तरह से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी सिलेक्ट करना है और अपनी मल्टीपल team बनानी है। और दोस्तों जो भी team पहले बैटिंग करे आप उसके जो फील्डिंग करती है, for example A team fielding करती है, तो आप इसको वाइस कैप्टन बना सकते हो अपनी सभी team में। अगर ये यहाँ से एक बैट्समैन को आउट करता है तो ऐसी कंडीशन में एक पॉइंट तो एक विकेट यहाँ से निकालेगा, फिर ये डेथ में हो सकता है दो, एक दो विकेट और निकाल दे। तो ऐसी कंडीशन में आप इस प्लेयर को अपनी सभी team से सभी team में वाइस कैप्टन बना सकते हो और फिर आप कैप्टन इस तरह से रोटेट कर सकते हो। तो इस तरह से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन रोटेट करना है। और दोस्तों हो सके तो आप अपनी सभी team में कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन सिर्फ एक ही रखना, कम से कम या तो आप वाइस कैप्टन एक रखिए या फिर कैप्टन एक रखिए। अगर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन भी इस तरह से स्वाइप करते रहोगे तो आप तब भी आप grand league विन नहीं कर पाओगे, क्योंकि ऐसा करने से भी बहुत ही बड़ा स्क्वाड बन जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपको एक एक चीज़ को समझना है। और ये video आपको अच्छा लगे तो इस video को लाइक ज़रूर करना, और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, और ये video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.